बिना वक्त जाय करे मैं सीधे अपनी पंक्तियों से शुरुवात करूँगा बेवजा था ठुगराया एक-एक करके समझा था अपना रंग दिखाया एक-एक करके समझा था उस वक्त कि मर चुका हूँ मैं समझा था उस वक्त कि मर चुका हूँ मैं समझा था दफनाया एक-एक करके बेवजा था ठुगराया एक-एक करके समझा था अपना रंग दिखाया एक-एक करके समझा था उस वक्त कि मर चुका हूँ मैं समझा था दफनाया एक-एक करके बतादो उन हसीनाओं को कि जिन्दा हूँ मैं अभी सबसे बदला लोंगा सभी के दोस्त सबसे ज़्यादा अजीज होते हैं मेरे ख्याल से दोस्ती एक ऐसा रिष्टा है जिसकी उम्र नहीं होती ता उम्र चलता है वो रिष्टा तो मेरा एक अजीज मित्र है उसका भी दो दिन पहले ब्रेक अप हुआ तो भाईया ने याद किया कि हमारा उनका एक मित्र है जो लेखक है तो बुले भाई कुछ सैड सी शायरी बताओ तो उन्होंने एक सिचुएशन भी दी तो उसके उपर मैंने लिखी हैं जो पंक्तियां वो पढ़ रहा हूँ ये पैंतरे ना दिखाओ मुझे हर रोज ना आजमाओ मुझे ये पैंतरे ना दिखाओ मुझे हर रोज ना आजमाओ मुझे अब आखिर तुम क्या करना चाहती हो आशिक की बद्दुआओं से मरना चाहती हो अब आखिर तुम क्या करना चाहती हो आशिक की बद्दुआओं से मरना चाहती हो तेरे तौफो को मैं जला चुका हूँ अच्छा जो मैं बताया ना situation थी भहियान है तो उनकी situation यह थी कि उन्होंने तो जो जो गिफ्ट लिये थे, वो सब जला दिये, लेकिन जो उनोंने अपनी प्रेमका को गिफ्ट दिये थे, वो कहीं किसी फंक्शन में उनकी गिफ्टिड ड्रेस पैन कर गई थी, तो उस पर मैं लिखा था कि, तेरे तौफों को जला चुका हूं मैं, अब भी मेरा तौफा प पैसा चाहती हो, या फिर एक बेवफा अपने जैसा चाहती हो, अब आखिर तुम क्या-क्या करना चाहती हो, अपने आशिक की बद्दुआउं से मरना चाहती हो. कुछ जिदने भी, आज कुई ऐसे पफोर्मर हैं, ज़िनका पहला कारकरम हैं आज? नहीं है? अच्छा तो ऐसे ही एक दिन हम भी आये थे तो उस पर मैंने लिखा है कुछ चार छोटी सी पंक्तिया है जादा नहीं है ये निविदन करता हूँ सुनेगा के बड़ी ही आस लेकर के शहर को जा रहा हूँ मैं के आशिरवाद लेकर के गाउं से आ रहा हूँ मैं सुनेगा मुझे को भी ये जग वो लमहा दूर अबना है उसी लमहे की खातर तो आज भी गा रहा हूँ मैं जो मुझे पे बीत जाती है अकेले अब भी रातों मैं जुबां पे आही जाती है अक्सर बातों बातों मैं खता जो इश्क मैं उस की थी वो छुपा रहा हूँ मैं भरी महफिल मैं खुद को बेवफा बता रहा हूँ मैं बड़ी ही आस लेकर के कुछ पंक्तियां हैं जो इस मंच पे जब भी मैं आता हूँ वो पंक्तियां मुझे हमेशा याद आ जाती हैं तो कुछ पंक्तियों के साथ मैं फिर एक और शेर पड़ूगा फिर अपनी जगा लोगा उसके कंगन की खंखन के शोर में खोए उसके कंगन की खंखन के शोर में खोए उसकी शादी के दिन हम अकेले रोए ये बाजा उसकी बारात का लगता है ये दूला तो मेरा रकीब सा सच्ता है, कुछ ऐसे वो रात मुझे अधूरा कर गई, मेरे हिस्से मैं आई जुदाई इश्क पूरा कर गई अच्छा, चार पंक्तियां हो रहे हैं, वो पढ़ता हूँ पहले, फिर एक आखरी शेर ये लेख है उसे नजर, ये लेख है उसे नजर, जो मेरी जीवन साथी है, रिष्टा तो मैं मान चुका, बस फेरे लेना बाकी है, एक दूजे के साथ बिना हमारी दुनिया आधी है, हम सफर हम राही है, मैं कलम वो से आही है एक शेर है या जो भी है, चार पंक्तिया है आखरी, लोग रंग बदलते हैं, सभी को सब तरे के लोग मिलते हैं, रंग, दो तरीके के लोग होते हैं, मेरे कहल से, एक होते हैं, जो अपना रंग बदल देते हैं, समय के अनुसार बदल जाते हैं, आप सभी की जिंदगी मेर किन्हेब मैं हाने और भॉत आईतमाइब होंगे और कुछ चुछणद Конंंदा लोग ऐसे होते हैं जो आपकी आपकी जिंदगी कारण बदलते हैं आपका साथन बाहखर तो लिख रहा हों कε little Reverse लोग रंग बदलते हैं और बंसरी वाला वक्त बदलता है मेरा काृणsix मुझे जरूर काम्याब करेगा देख लेना वो कुछ यादगार करेगा भजबाद